तो दोस्तों जो एकदम खिनारे पर जो तालाब था जैसे यह इतना बड़ा तलाब है इसमें दो पार्ट में था दो भाग कर दिये थे हम लोग तो उस तालाब में हम लोग आज जो है जीरा साइज के बच्चे जो है छोड़ेंगे तो आएए आपको जो है दिखाते हैं कि कै खिस ये चोड़ा जाएगा जीरा साइज का बच्चे जो कामन कार्प ये गोल्ड कामन कार्प आती है भावीध आज लोग उसमें जीरा साइज का बच्चे जो है झोड़ेंगे एकदम किनारे पर है दudखल के आपको दिखाएंगे फिलहाल अब आपको दिखाते हैं अभी आपको दिखाएंगे चलिए देखते हैं किस प्रकार से आता है अश्यात को गारी के नश्पीब तो यहीं सब्सक्राइब तक वीडियो को थो फड़ा पुष करते हैं ताकी जल्दी से जल्दी आप देशाथ जिसमें आक्सीजन गैस के साथ में और एक पैकेट में पचास जार जो है जीरियसाइज की बच्चे हैं इसमें और यह टोटल जो है तेईस पैकेट है जो साधे ग्यारा लाख बच्चे होते हैं पानी भला रहे हो इसे लेक चला हुँग खोल लेकिन आप लागा है यह देखे जो भडेला टायप का वरतन होता है वो पैकेट को फूरा जो है उसी मरक करके तालाब तक ले चलके आपको दिखाते हैं कि कैसे इसको छोड़ते हैं एक सिंपल दिखा देंगे तो आप continue समझ लीजेगा ऐसे ही जो है छोड़ा जाएगा पूरा बच्चा तो आई आपको दिखाते हैं तो दोस्तो वीडियो बनाने में जो है आप लोग जानते ही हो कितने मनहत लगता है और मैं तो ज्यादा इसपर्ट भी नहीं हूँ वीडियो बनाने में सिर्फ एक्सपर्ट हूँ तो जो भी हूँ यह मचली पेपालन के बारे में हूँ और जैसा भी मेरा वीडियो रहता है ज चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और बिल नोटिफिकेशन दबाना न भूलिएगा क्योंकि उसी से जो है आपका मैं जब नए वीडियो अपलोड करूंगा तो वही नोटिफिकेशन के जरी आप मेरे वीडियो को आप देख सकते हैं सौब सुपाहले देखिए अभी इसको छोड़ा जाएगा देखिए इसमें मैंने कहा था ना दो पार्ट में बना है तलाप तो इसमें जो है इसको और चोड़ा जा रहा है समझेलीजिए जीरा साइस का बत्ता है यह यह देखिए कितना छोटा है कर दो है कि बहुत छोटा है सायद आप इसे देख पाएं आप अब चलिए इसका दूसरा पार्ट जब बनेगा वीडियो का उसके हम दिखा देंगे इसको ज्यूंग करके तो तो कितना बड़ा है बत्ता कि अखील आप आप यह देख लेजिए किसे छोड़ा जाता है यह आप सीजन के साथ सब्सक्राइक करके आया है और एक टैकेट में 50,000 बच्चे हैं और यह बीड है कामन कार्फ की और कामन कार्फ में दो आती है गोल्डेन कलर का आता है एक जो है ब्लेक कलर का आता है हुआ है यह ने वह अच्छी तरीके से बाढ़ जाता है जो है रास्तिम प्रेया निकले ना अगर निकल जायागा तो इसकी गैस निकल जागी था रवच्चे तो है मर जाएंगे और यह बिल्पुल जीडा जो होता है जैसे उत्ता बड़ासा है बहुत जारा बड़ा नहीं हो कि आपके शिक्ति में बर्ड ने टोड तो है इसके लगा है नहीं तो यह सब चिडिया हो गएरा था लेती है इसको और किनार देखी साइड जाली ही लेगी हो कोई अन्य जानुवर भी इसमें नहीं आएगा कि यह देखिए बच्चिक को ऐसे इसमें पलता जा रहा है कि यह उसी जो है दो चार चिपके हुए होते हैं उसको निकाल लगा रहा है कि अब इसको साफ कर देंगे इसको तो दोस्तों मेरे पास यह आया था तो हमने वीडियो बना के आप सबको दिखा सकूं ताकि आप लोग भी अगर स्टॉंग कहीं से पर्चेज किये हों तो ऐसे ही जो है आप लोग अब आराम से इसको दीरे से तलाव में छोड़े कि और इसको हो सकते हैं इसकी केर जो है बहुत हिसाप्स करने होगी आपको आपको यह पूरा आपको अच्छी तरीके से अपना रिजल्ट दिखा सके हैं यह लोग कि दोस्तों इधर चलने में थोड़ा दिक्कत हो रही है इसलिए आवाद जो है दब जा रही है कि आपको चलते हैं ने इस दिखा देते हैं कि कैसे निकाल के एक बार फिर से इसमें छोड़ते हैं कि यह देखिए कि यह जीरसा इसका बच्चा है कि यह जीरसा इसका बच्चा है कि यह जीरसा इसका थे आप सकता है किरी जादा पर्ते देखिए कि अगह क कि अगए में अगए मैं आपका पहिलन चया रहे हैं कि जाद कि वे बुद्वर्अ कि आप हिसमा इसको छोड़ने जा रहे हैं यह लोग कि अ इसमें लोग अ कि थोड़ा से पानी के अंदर जाना पड़ता है इसको छोड़ने के लिए बिल्कुल किनारे ना छोड़ा जाए तो बेतर होता है पानी किनारे जा सकते हैं इसमें पानी कर देफ्थ जो है इस टाइम पर तीन फिट है और जो इनके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि तीन फिट कम रहेगा तो यह लोग जो है आराम से उपर नीचे जा सकेंगे नहीं तो ज्यादा गहरा होगा जो है तो इच्छे फित रहेगा तो दोस्तों ऐसे ही प्यार बनाए रखिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाब तो